इस्टेट बैंक ओफ इंडिया का अगर आपको एकाउंट नमबर जानना है आपना तो इस वीडियो को सुरू से लेके अन तक देखते रहना है वीडियो को कही पर भी इसकिप नहीं करना है और वीडियो को पूरा देखना है और जो मैं पोर्सेस आपको बता रहा हूं यही ब यहां पर जो सस्क्राइब बटन दिख रहा है यहां पर सस्क्राइब लिखा हुआ है इस पर आपको क्लिक करना होगा जैसे ही आप यहां पर क्लिक करते हैं यहां पर आपका काम जो है हो चुका है अब आपको क्या कहना है यहां पर आप देख सकते हैं उपर तरफ एक ऑप् जो लिखावाए इस पर आपको क्लिक करना होगा जैसे इस पर मोर बाला अप्शन पर आप क्लिक करते हैं यहां पर देख सकते हैं इस तरह का इंटरफेस आ जाता है अब आपको क्या करना है दुबारा यहां पर देख सकते हैं कि मोर बाला अप्शन दिख रहा है यहां दुब लिंक है यहां पर इस लिंक पर आप जैसे क्लिक करते हैं तो रिडेक्ट हो जाएगा आपको प्ले इस्टोर में आपको यहां पर इस तरह का इंटरफेर्स देखने को मिलेगा आपको अपना जो पेट्यम एप से उसे इंस्टॉल करने के लिए खाजाएगा यहां पर आपको यसटोल लिखा हो गावकी डाल्लोड हो जाता है उसके बाद आपको यहां पर ओपें लिखाओगा इस जगर पर आपको लिखाोगा तो ओपन वहला खलते हैं जैसे यह ए तो अप्लेक करते हैं तो आपका जो पेसे यहाँ स्टनल इस तार से इस पर आसी अपन आपको इस त्रह से प्रोस्थर से आपकोले इसे करना हुगा टो चलिए मैं नंबर यो मेरा बैंक की साथ लिंक है जैसे हैं पोन पॉन कॉल का पर rib.- उसके बाद यहां पर sms का पर बाइस बाइस का पर tul दे ने पर एक के लोक्र闦 लोकैशन म हंग रहा है तो पहला बुप्स मुझेक लए को पहला वाप尩ं जो है इसका लिंग किलिक कर देना है तो देख सकते हैं यहां पर जैसे सब कुछ complete हो चुका है अब आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा यहां पर मैंने पहले इससे पहले मैंने लोगिन कर चुके है अगर आपने लोगिन नहीं किये है तो आपको इस तरह का इंटरफेस थोड़ा सा चेंज देखने को मिलेगा तो जो मैं process दिखा रहा हूँ वही process आपको करना है बस आपको कुछ नहीं करना है बस आपका जो process से same करना है आपका काम हो जाएगा यहाँ पर आपको क्या करना है हुपर कप आपको जो यहां पर पर प्रोफाइल बला option दिख रहा है इसमें फिर प्रॉफाइल पर क्लिक करना होगा जसे इस तरह से इंटरफेस आएगा यहां पर थोड़ा सा स्कॉल डाउन करते हुए नीचे तरफ आना है और यहां पर आपको एक आप्शन देखने को मिल जाएगा यहां पर देख सकते इप्याई एन पेमेंट सेटिंग्स तो इप्याई पेमेंट सेटिंग्स जो लिखा हुआ इस पर आपको क्लिक करना होगा जैसे इस पर आप क्लिक करते है तो नेक्स्ट इंटरफेस आपको इस तरह से प्रोसेसिंग होने के बाद एक निया इंटरफेस आता है यहां पर आपक प्रोसर्स करना ौह आप सबसे पहले देख लीजिए यहां पर जो लिखा हओं देख सकते हैं ए अपना बैंक का नाम यहां पर जो है सार्च कर लेना है एक्जामपल के लिए आपको मैं दिखा रहा हूं फ्रेंट्स की आपको अपना बैंक का जो नाम है सार्च कर लेते हैं तो यहां पर मैं एक्जामपल के लिए यही बला मेरा बैंक है तो इस बैंक को में सिलेक्ट कर लेत देख सकते हैं आप आपका जो bank account है वह link हो जाएगा आपका bank जैसे link हो जाता है उसके बाद आपको क्या करना फ्रेंच इसे bank पर click करना है इसी bank पर जैसे bank को click करते है तो आपको यहाँ पर देख सेकते हैं लिखा हुआ है account number और IFC code यह दुनों आपको को देखने को मिल जाएगा और आपको we werden का टाइप क्या है सिर्विंँ अकाउंट है या गारिन अकाउंट व souls पर देख सकते हैं लोगा लोगर्यवरेंगे refer Sun Services प्लबाप को दिखा रहा है या पर निच्चे तरप आपड़ प्रोफाल को प्लिक करने को कुछ करने के बाद आपको इस तरह से इसकौर करते वह निचे आने के बाद यहां पर आपको एक वर्जन देखने को मिलेगा देख सकते हैं यहाँ पर देखते हैं वर्जन जो है यहां पर 10.39.0 है तो अगर आपका प्रेटियम यही बला वर्जन होगा तो आप अपना एकाउंट नमबर और आयफ सी कोड सारा जो में यह आप दिखाया हूं वह आप निकाल सकते अगर आपका यह वर्जन नहीं होगा तो आप अपना एकाउंट नमबर नहीं निकाल सकते हैं तो इसी तरह से आप अपना बैंक काउंट नमबर निकाल सकते हैं अगर आपको यह जो पेटियम का जो निया वर्जन है यह बला वर्जन है अगर आपको डाउनलोड करना है तो किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं उसका भी जीए हो सकता है कि मुझे भी इसे एक रुपिया सेंड कर सकते हैं अगर आपको करना है तो कर सकते हैं थैंक्यू रेन वीडियो को अंतर देखने के लिए